गुद मॉर्निंग गाईज विल्कम टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब लोग तो पिछले ब्लॉग जहां से अंड किया थे यह वला महीं से स्टार्ट कर रही हूं अभी हम लोग आ गया है ट्रेन में और यहां पे जो कुली भाईया थे वो हमारे सामान को अरेंज कर रहे थे और अच्छे से लगा दिया सामान थोड़ा सा ज्यादा था इसलिए मों को निकुली कर लिया था तो बस वहां पे सीट के नीचे सामान को अरेंज कर रहे हैं और इस बार हमारा टिकट जो है वह सेकेंड एसी का है तो इस बार हम आप लोगों को सेकेंड एसी दिखाएंगे और दूरन तो एक्सप्रिस का कैसा एक्सपीरियेंस रहा हमारा डिनर वगेरा हर चीज का इस बार हम लोग जाने सेकेंड डेसी से क्योंकि टिकट नहीं मिला फ़र्स्टेजी धा वर्स्टेजी में थोड़ा राम रहते की उसमें कैबिन बना होता है तो बंदकर दूर पर्दे भी नहीं दिख रहे है बीच में हैना यहां पर तो है पड़दा खिड्की पर सीट तो यहां पर भी है, विंडो साइड भी है, उसमें विंडो साइड नहीं रहता, तो खेर, भी बढ़ गए हैं हम लोग, किट्टू दूर पी रहे हैं, यह भी पाल बेल चलेगी ना यहां से, किना बज़रा होगी, साड़ी चार और बज़रा होगा, इतनी बारिश होगी है, इतनी बज़रा है, यहां पर आ गई है लाल चा, पोल्केता की फेमस, इसको लाल चा है होती है, इसको लाल चा बोलते है, इनके कुछ चैक पती हमको अलग टाइप की होती है, तो बैने का आपको दिखा दू, मेरा पीने का बिलकुल भी मन नहीं था, तो मैं आपको दिखा दी कैस बस आगया तो मैंने आपको दिखा दे तो इसलिए तो दुरंतो फेमस है दुरंतो एक्स्प्रेस करेक्ट पांच जी हमाई ट्रेन चल चुकी है सियाल्दा से तो कल वसे राइट आइम का साम गंसुबे पांच बजे का है वहाँ पाउचने का है तो इसलिए पाउचा देगी इसलिए इंडिया की नंबर बन ट्रेन है है तो अला में लो बच्चा किने खुच होना देख रहा है अपना काना देख रहा है न और भी थोड़ी दिन में हम लोका नाश्टाएगा है तो इन्होंने डिनर हो गयरा लिया है अभी मैखारी चिप्स क्योंकि ट्रेन में बैठक इसलिए करें अजी किसे लगा से किसे लगा से कंदेसी किना स्टाएगरें इसलिए पर फ्रॉट सी जादा पर चाहिए ता 2 मची सी जादा अच्छा एक्स्पिरियंस था रहा ना बट बही है कि इस भा रम लोंको को ट्रुक बलेवल नई था मिल नहीं पाए तो बेंदे चल तो कर एक पांच बजे हमारी ट्रेन वहां से निकल चुकी है तो दुरंतो एक्सप्रेस का जो पहला एक्सपिरियंस था वह तो काफी अच्छा था कि वह टाइमिंग बहुत सही है इसकी इंडिया की नंबर वन ट्रेन है तो वाकई में टाइम के मामले में तो है तो बस हम क्या क्या है मैं दिखाती हूं आप लोगों को तो यह देखिए एक मैंगो फ्रूटी है वो पतनी किस ब्रैंड की थी वो वाली नहीं थी जो हम लोग पीते हैं और इसके साथ ही कुछ स्नाक्स थे नमकीन थी पचोरी थी तो यहां पर है यहां पर है यह है चना था बुना और इसके उपर से गुड को कोड कर दिया गया था तो बहुत ही अच्छा लग रहा था यह मीठा मीठा सा चाना था बुना हुआ और उसके साथ मुर्मुरे वाली नमकीन थी एक मैंगो फ्रूटी थी और यह सोन केक था सोन पापड़ी का कुछ ऐसे था और एक पचोरी थी था का पूरा पैक था सुर्म टी बैक था टीकिट थी शुगर था और दूंद का पैकत घएसथा था तो बस यहां पर हमारा नाश्ता आ चुका है यहां पर प्रूटी चाय मिलेगी यहां पर यह वाली चाय हुआ हमें गी के जलसी फटा-फट बन जाएगी ना आस तक मैंने कभी इनके आदी है एक बार पी यह एक बढ़ आपने बना के दी ना मुझे ज़रूरत क्या है ना क्या क्या डाला डाला रेश्पी तो पताते जाहिए मेरे विवर्स को सबसे पहले गरम पानी लिया उसके बाद दाले लिए पर चाकपती डाल जिए पर दूर डाल दिया अच्छा अपने पहले डूर डाल दिया वाव अच्छा शक्कर कर डालेंगी आप लोग गार से देखियेगा ये रेसिपी कोई बताई काने इतना डी तेल है पहले पानी ये मेरा लड़का और पागल का कर रखाए तो यहां पर हम राष्ट कर लिए किशिव ने कर लिया कि सूगा कि इसको ट्रेमें बहुत नीज आती है तो अराम से सो गया है और में भी लेट गई हूं कि रात हो रहीती तो नेसा चलो अब अराम से लेटे हैं किया हूं मेरे विवर्स ने आपको है बर्दे विश्किया है एक तरह नो Ifis और उसकी बाद है थ हमाईर टार तो हमने वेज लिया थे क्योंकि सावन चल रहा था और वेज में क्या है वह मैं आपको दिखाती है निदे अपर दिनर अभी हम लोग करेंगे अपना डिनर और डिनर का भी एक्सपिरियंस आपके साथ शेयर करेंगे हम तो डिनर में क्या था दिखाती हूँ मैं आपको यह है मतर पनीर तो सब्जी में था मतक मेरी वाली जो कि बिल्कुल घर जैसा टेस्ट था काफी अच्छा था मेरे लिए नमक क करेंगे लेकिन ठीक था मतलब सबका टेस्ट अलग अलग होता है वह सकता है बहुत पारे लोग ऐसे ही पसंग करते हो बड़ अच्छा था और इसके साथ ही दाल एरहर वाली और वह बिल्कुल उसका टेस्ट घर जैसा था बहुत ही अच्छी दाल थी तो टेट आउट पराटो को एक तो मैं देके थे उपर से बहुत जाड़ा मोटे थे तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे यहां पर यह आपको दिखा रहे हैं तो पराठे बिल्कुल भी अच्छे नहीं है बाकि दाल और सब्जी ठीक थीक था चाबल भी ठीक था और दही भी थी खाना हमें किक्स करेंगे खालेंगे ठीक ऑषिप कर लेंगे अखुशनल्य खालेंगे के में कई त्यड़ंद घरवाले थे लाटो कशा उप्मार भी तो इंहां आतर और यहां था सब्सक्रङए ठीक ही मुझे म्нов तो अभी हम लोग यहां पे दिनर गया रख करके लेट सो गय थे और अभी सुबह के पांच बज रहे हैं और हमाई ट्रेन पहुच चुकी है कानपुर तो कि शुबह भी सो रहा है हम लोग उड़ गय थे तो अभी सुबह पांच बज रहे हैं बस कानपुर पहुच गए हम लोग ट्रेन रुजाए तो रहेंगे और देखो हालस कैसी यह रखी है बिंदे इंदी साब गर गई है नहीं बहुर ज्यादा आ रही है तो उसे में जाकर शाहेंगे और यह देखो तो शेफ सो रहा है यहां काफी अच्छा था मतलब हम वहां से पांथ बजे चले थे और कानपूर में पांच बजे पहुच गये थे बस आउटर पे थोड़ा सा रुग गई थी दस या पंद्रा मिनट के लिए बाकी हम साड़े पांच पे हम आगे थे कानपूर स्टेशन तो बहुत ही अच्छा एक् कानपूर और यहां पर हम लोग जा रहे हैं बाहर भाई आ गया था हमारी गाड़ी लेकर जो हमारी गाड़ी चलाता है वह आ गया था तो हम लोग जा रहे हैं घर बहुत ही जल्दी हम घर पहुच जाएंगे कानपूर कानपूर में आ गया है भाई हमारी गाड़ी लेकर आप हम लोग जाएंगे घर हैना क्रिशीव यह देखिए हमारी गाड़ी बहुत देख लीजिए एक महीने के बाद रभी साढ़े पांच बज रहें इतना अच्छा मौसम हो रखका है देखिए भी शूर देखि निकल रहे हैं क्या बेटा फिर दो लू टादू आट चार ने पर कितना खुस हो रखा है अपनी कार देखेए कि अपनी कार पसंद है प्रकार बजुदी ने इस पड़ा हो गया है और रभास अवं भी जाएंगे गार बहुत रख जाएंगे पहुत ज़र दीप ज़राया सा बारे पांच बज रहा है, साथ बेर तक घर पूट जाएंगे, यह सुबह के टाम जाएंगे, यह सुबह के टापिक नहीं नहीं दर, वटन दोई हैं वे, इसी को स्टैंडल पहना देगे हैं, तो काईस अभी हम लोग जा रहे हैं अपने घर, तो चलिए वाला ब्लोग में यह पेंट करते हूं मिलते हैं आप से नेक्स ब्लोग में, तब तक लिए बाबाई, टेक यह लोट सव लग, नेक्स ब्लोग बहुत इंट्रेस्टिंग हो लोगा है, तो पूरा जरूर देखिएगा आप लोग, और थोड़ा सा लेट हो रहा है मेरा ब्लोग, तो इसके लिए तो एडिटिंग करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स ब्लोग में, बाई बाई